हेलो स्टुडेंट्स इस चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है पूरू के वीडियो की तरह आज भी हम एक नई बिंदू को जानने का परियास करेंगे परिहार के बिलकुल विपरीत एक संबंध होता है परिहास जिसे हम हसी मजाक के संबंध भी कहते हैं आज हम जानेंगे कि परिहास संबंध किसे कहते हैं परिहास संबंध बिलकुल परिहार के विपरीत है जिस परकार से परिहार में हमें संबंधों में दूरी बना के रखने के लिए कहा जाता है ठीक उसी तरह से परिहास वे संबन्द होते हैं, जिसमें हम एक दूसरे के साथ हंसी मजाग कर सकते हैं, उनके साथ गाली गलोच भी कर सकते हैं, कुछ ऐसी बाते भी बोल सकते हैं, जिनें हमें बोलने में जिज़क नहीं होते। किसी का मजाग भी बना सकते हैं तो जिस परकार से परिहार समंद हमें हमारे समाज में देखने को मिलते हैं उसी परकार से परिहार समंद भी हमें हमारे परिवार में, हमारे समाज में हमारे घर में देखने को मिलते हैं जिस परकार से अगर हम उधारन के बात करते हैं तो जीजा साली में मजाग का संबंध होता है जीजा साला में, देवर भावी में, ननत भावी में, दादा पोती में, दाधी पोते में ऐसे बहुत सारे संबंध हैं जो जिनमें एक घनिष्टता पाई जाती है, एक लगाओ पाया जाता है, एक विश्वास पाया जाता है कि हम इतने नीजी हैं, हम इतने घनिष्ट हैं कि हम उनके साथ किसी परकार का भी मजाग कर सकते हैं परंपरा या प्रथा द्वारा हसी मजा करने के लिए मानेता प्राफ संबंद होते हैं ये इसलिए बनाई जाते हैं ताकि उनमें मधूरता बनी रहे एक संपर्क बना रहे क्योंकि ये थोड़े से दूरी वाले संबंद होते हैं तो मधूरता उन्हें जोड़े रखती है उन् अधीक सोतेंतरता होती है कि वेक्ति अपनी मन की बात कह सकता है। जब चाहे किसी भी रूप में उसे सामने वली वेक्ति के सामने पेश कर सकता है, कह सकता है, मनों भावों को वो प्रकट कर सकता है। कई बार ऐसा भी देखने में आता है कि ये जो सम्मंद्री हैं आपस में एक दूसरे का मजाक उड़ा देते हैं उन्हें नीचा दिखाने का प्रयास करते हैं लिकिन वो नीचा दिखाना या वो मजाक करना एक इर्ष्या नहीं है एक जलन नहीं है एक दिल और दिमाग में देश ये बुरा नहीं है परियास एक प्रेरक कारक है जो समंदियों के परस पर समंदों को बढ़ाता है उनमें प्रेम उनमें लगाव उनमें निकटा लाने का परियास करता है और ये लगाव और निकटा ही है कि ये समंद दूर होने के बावजूद बार बार मिलने का परिया करते हैं किसी आयोजन या अफसरों की तलास करते हैं कि कब वो आयोजन होगा अफसर होगा तो हम सबी कठे होंगे आपस में इंजोए करेंगे बातें करेंगे हसी मजाग करेंगे उनके मजाग से माहूल जो है वो हलका होता है अच्छा होता है और लोग उमीद करते हैं कि इस का हसी वाला हसी खुसी वाला एक हलका फुलका वातावन घर में बना रहना चाहिए तो घर में एक रोनक रहती है और अधिकांस्त है इस परकार के जो सम्मंदी जो होते हैं वो किसी उस्सव या त्योहार में ही मिलते हैं और जब मिलते हैं तो खूब मिलकर अपने बातों को अ उनका मजाग बनाने की ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो इस परकार के संबंदों में पाई जाती है। तब तक मनुष्य का जीवन सरल और सही होगा। क्योंकि जहां तनाव और संगर्स होता है वहां जीवन कटिन होता जाता है और मनुष्य का जीवन के प्रति लगाव भी खतम हो जाता है। तो जीवन में अगर उस्साहा बना रहे, लगाव बना रहे, जीने की इच्छा बनी रहे, उसके लिए इस परकार के संबंधों का होना बहुत जरूरी है, क्योंकि इंसान का मस्तिस्क तभी काम करता है, जब वो खुश रहता है, जब वो किसी उमीद में रहता है, अगर वो त बनाता जाएगा, इससे उनमें तनाव और ज़्यादा बढ़ जाएगा, तो मनुश्य के जीवन में तनाव ना रहे, उसके परिवार में लगाव रहे, इसके लिए इस परकार के संबंधों को समाज द्वारा मानेता दी जाती है, हम या अन्य वैक्ति केवल उसी के साथ हंस देवर के साथ, लेकिन इस हंसी मजाक का मतलब ये नहीं है कि वो उनके प्रति समान नहीं करते हैं, समान उनमें भी होता है, लेकिन उन्हें छूट होती है कि बहुत जादा आपको एक दूरी बना के रखने के आवशकता नहीं है, अगर हम सरल सब्दों में बात करें, तो प एक हंसी खुसी का माहुल बनाए रख सकते हैं, जो ऐसा संबंद जब हम सामने वाले व्यक्ति से अपने मन के भावों को कह सकते हैं, उनके साथ हंसी मजाक कर सकते हैं, किसी भी तरह की खुल कर बात कर सकते हैं, कोई भी बात कह सकते हैं, किसी परकार की छेड़का नहीं कर सक उन्हें छेड सकते हैं, तो इस परकार के संबन जो होते हैं वो परिहास संबन कहलाते हैं, जो हमें हमारे परिवार में और हमारे समाज में, हमारे रिष्टेदारियों में देखने को मिलते हैं. धन्यवाद.